हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी का बहुत स्वागत है UGC NET Adda247 के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है संस्कृति और जैसा कि आप सभी देख ही सकते हैं, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं जो अभी 11 दिसंबर 2023 को UGC NTA NET Political Science का जो एग्ज़ाम हुआ है उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ। ध्यान रखिएगा, ये कोई एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं है, क्योंकि एग्जैक्ट कट ऑफ को जारी करने का जो अधिकार है और you know powers है वो केवल और केवल एनटीए के पास है। लेकिन जिस तरीके से हमें इनपुट मिले हैं स्टूडेंट्स के तरफ से, डायरेक्ट सेंटर पर भी मैं गई थी, वहाँ से भी जो स्टूडेंट्स के इनपुट मिले हैं और इसके अलावा इनडायरेक्टली भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अपना इनपुट दिया है, अपने एक, अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, उसके बेसिस पे एंड ऑफ कोर्स लास्ट जो नेट के एग्जाम्स हुए हैं उनके कट ऑफ के बेसिस पर एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि अलग अलग कैटेगरीज में लगभग कितना स्कोर अगर आप कर ले जा रहे हैं तो कहा जा सकता है कि आपका नेट या जेआरएफ क्वालिफाई होगा या नहीं होगा। तो हेलो जी, हेलो, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का एक बार दोबारा से बहुत ज़्यादा स्वागत है UGC NET Adda247 के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम संस्कृति है और मैं आप सभी को यूजीसी एनटीए नेट में paper 1 ICT and paper 2 political science पढ़ाती हूँ। हमारी डेली फ्री क्लासेस जो हैं वो दोपहर 12 बजे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से चलती हैं और हमारे जो कोर्सेज हैं जून 2024 के लिए वो भी लॉन्च हो चुके हैं, जिनके बारे में हम बाद में बात करेंगे। ठीक है जी, चलिए तो फटाफट से शुरू करते हैं हमारे इस सेशन को बिना किसी देरी के, राइट। अगर आप देख सकते हैं तो पूरा का पूरा चार्ट मैंने यहाँ पर लगाया और क्योंकि ये जो कट ऑफ है वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, राइट। ये क्या है? ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इसलिए ही एक क्वेश्चंस की रेंज आप यहाँ पर देख रहे होंगे। मैंने कोई एक एग्जैक्ट नंबर नहीं लिखा है कि 95 क्वेश्चंस जिसके सही होंगे उसका इस कैटेगरी से नेट होगा, जेआरएफ होगा, क्या नहीं होगा, क्या होगा। ठीक है, तो एक रेंज हम क्या कर सकते हैं, एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस रेंज के बीच में अगर आप स्कोर कर रहे हैं तो चांसेस हैं कि आपका नेट जेआरएफ जो है वो क्वालिफाई हो जाएगा या लाइकवाइज। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना था जैसे ही तुरंत पेपर दे करके निकले कि मैम इस बार का जो पेपर था वो काफ़ी ज़्यादा इजी था, लेकिन इवेंचुअली जब बैठ करके आप इन सारी बातों को इवेलुएट करेंगे तो आप एक चीज़ रियलाइज़ करेंगे, जो पेपर्स पेपर का जो यूजुअल पैटर्न रहा है पॉलिटिकल साइंस साइंस का, उससे हट करके इस बार के पैटर्न इस बार का पैटर्न रहा एग्जाम का। कुछ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा ईजी थे जो कि हम बहुत कम देखते हैं, विच इज़ वेरी अनकॉमन हमारे पेपर की बात करें तो, ठीक है। लेकिन इस बार कुछ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इजी थे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस जो देखने में इजी लग रहे थे वो अपने आप में काफ़ी कॉम्प्लेक्स थे और वो क्वेश्चन फैक्चुअल लेवल पर ही कॉम्प्लेक्स थे।
मतलब एक होता है कि आप पेपर को टफ बना रहे हैं, एनटीए जो आयोग है वो पेपर को टफ बना रहा है कॉम्प्लेक्स करके, इस सेंस में कि पेपर लेंदी कर दिया, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस दे दिए, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस दे दिए, क्वेश्चन ही अपने आप में बहुत लंबा लंबा लिखा हुआ है, कोडिंग वाले क्वेश्चन दे दिए। लेकिन नहीं, इस बार स्टूडेंट्स ने बताया कि पेपर जो है वो डायरेक्ट ज़्यादा आया था, मतलब फैक्चुअल क्वेश्चंस भी बराबर से पूछे गए थे, पर देखने में बहुत सारे क्वेश्चंस ईजी लग रहे थे, लेकिन जब बैठ करके उन क्वेश्चंस के बारे में चिंतन मनन किया जाए तो वो question moderate to tough level के भी थे। ठीक है, तो इसलिए ऐसे मत समझिएगा कि एकदम ही कट ऑफ बढ़ जाएगी, कहीं ना कहीं कट ऑफ जो है वो कंट्रोल में रहने वाली है और आयोग भी इन सारी चीज़ों का ध्यान रखता है। जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें तो I feel कि 105 से 108 क्वेश्चंस के बीच में जो कट ऑफ है वो इस बार की रहने वाली है। हो सकती है 105 से 108 क्वेश्चंस जिस स्टूडेंट ने स्कोर करे हैं उसका जेआरएफ होने के चांसेस हैं, क्योंकि एक्सपेक्टेड है कि 105 से 108 के बीच में जनरल कैटेगरी की कट ऑफ जाने वाली है। मतलब 150 में से कितने क्वेश्चंस, 150 में से हम यहाँ पे 150 क्वेश्चंस में से 105 से 108 क्वेश्चन के लगभग की बात कर रहे हैं। इसलिए हमेशा आपने मुझे मेरी क्लास में सुन कहते हुए सुना होगा कि मैं कहती हूँ 110 115 क्वेश्चन टारगेट करो कम से कम, मतलब तुम में इतना दम होना चाहिए कि तुम 110 115 क्वेश्चन सही लगा के आ रहे हो, तब तुम एकदम सेफ हो जनरल कैटेगरी से जेआरएफ के लिए। ठीक है, तो लगभग हम वहीं पहुंच रहे हैं, 105 से 108 के बीच में चांसेस हैं कि जनरल कैटेगरी का जो जेआरएफ का कट ऑफ है वो रह सकता है। इसके अलावा अगर हम नेट की बात करें तो, तो 95 क्वेश्चंस टू 98 टू 99 भी ये जा सकता है। ठीक है ना, तो 95 टू 99 के बीच में आप देखेंगे कि चांसेस हैं कि जो जनरल कैटेगरी से जिन स्टूडेंट्स का नेट हो रहा है, जहाँ तक there are highly high chances कि जो कट ऑफ है वो 95 टू 98 के बीच में रहने वाला है। वहीं अगर हम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कैटेगरी की बात करें, तो उसका जो जेआरएफ के लिए कट ऑफ रहने वाला है वो लगभग 99 क्वेश्चन से 102 क्वेश्चन के लगभग रह सकता है। इसके अलावा नेट की अगर हम बात करें तो 90 से 93 क्वेश्चन के लगभग नेट का कट ऑफ हो सकता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का। अब मैं बार बार ये वर्ड थोड़ा सा हो सकता है इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैं एनटीए नहीं हूँ। ये जितना भी कट ऑफ और ये जितना भी कैलकुलेशन है वो सब डेटा बेस्ड है, लेकिन एक्सपेक्टेड है, अप्रॉक्सीमेट है, एग्जैक्ट सारी चीज़ें एनटीए ही बताएगा। इसके अलावा किसी और के पास कोई हक नहीं है ये बताने का कि इतना ही कट ऑफ होगा, भले ही वो प्रिडिक्शन, भले ही वो कितना ही सच हो जाए चाहे झूठ हो जाए, बट ये सारी चीज़ें एक प्रिडिक्शन है, एक भविष्यवाणी है। ठीक है जी, तो अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो there are there are high chances कि जेआरएफ के लिए जो कट ऑफ है वो 99 क्वेश्चन से 102 क्वेश्चन के बीच में जाने वाला है।
एंड यहाँ पे नेट के लिए 90 से तिरानवे क्वेश्चंस की कम से कम आपको आवश्यकता होगी डेढ़ सौ क्वेश्चंस में से नेट क्वालिफाई करने के लिए ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से। ओबीसी की अगर हम बात करें, आप देखोगे कि ओबीसी में यहाँ पे थोड़ा सा रेंज में डिफरेंस है और इधर पर भी रेंज में डिफरेंस है, क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि ओबीसी कैटेगरी का जो कट ऑफ है ना वो बाकी कैटेगरी से हाई चला जाता है। ओबीसी का कट ऑफ भी बिल्कुल जनरल कैटेगरी की तरह ही बहुत ज़्यादा ऊपर का कट ऑफ बन रहा है, ठीक है। तो ओबीसी कैटेगरी की अगर बात करते हैं तो ओबीसी कैटेगरी में जेआरएफ के लिए लगभग 99 क्वेश्चन टू 103 क्वेश्चन के बीच में कट ऑफ रह सकती है और नेट के लिए 90 टू 94 क्वेश्चंस के बीच की रेंज रह सकती है नेट के लिए ओबीसी से। एससी कैटेगरी की अगर बात करें तो इक्यानवे से तिरानवे क्वेश्चन के लगभग जेआरएफ की कट ऑफ हो सकती है एंड 84 टू 85 क्वेश्चंस की जो रेंज है उस रेंज में कट ऑफ नेट के लिए हो सकती है। इसके अलावा एसटी कैटेगरी की अगर बात कर ले हम तो एसटी कैटेगरी के लिए 90 से बानवे क्वेश्चन जेआरएफ के लिए और चौरासी से पचासी क्वेश्चन नेट के लिए आवश्यक होंगे, ठीक है। कुल मिला के कम से कम आपको अगर जेआरएफ अपना इंश्योर करना है तो 105 के लगभग क्वेश्चंस आपके सही होने चाहिए, 105, 107, 108। इसलिए हमेशा टारगेट करके चलें कि 110 से 115 क्वेश्चन आपके सही हों और 110 से 115 क्वेश्चन के बीच में तभी आप सही कर पाएंगे जब आपका पेपर वन प्लस पेपर टू दोनों की बराबर से तैयारी हो, ठीक है जी। तो ये कुछ एक्सपेक्टेड कट ऑफ है एंड जैसे ही आंसर शीट आएगी शायद और ज़्यादा क्लियर होगा कि जो कट ऑफ है वो क्या बन सकता है, ठीक है। तो all the very very best to all of you. इसके अलावा जैसा कि मैंने कहा कि आप तभी 110 112 क्वेश्चन सही मार करके एग्जाम में आ पाएंगे जब आपकी पेपर वन और पेपर टू की तैयारी दोनों यूनिट 10 यूनिट पेपर वन की और 10 यूनिट पेपर टू की दोनों, मतलब 20 की 20 यूनिट की एकदम तगड़ी और शानदार तैयारी हो, ठीक है। तो अगर आप क्या करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जून 2024 की तैयारी बहुत बेहतरीन और बहुत शानदार हो तो आप हमारे कोर्सेज़ में एनरोल कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज़ 26 दिसंबर से जो है जून के लिए लॉन्च हो रहे हैं। हम देर नहीं करेंगे, जनवरी का वेट नहीं करेंगे। 26 दिसंबर से ही पेपर वन प्लस पेपर टू की दोनों की क्लासेस स्टार्ट हो रही है। अगर आप पेपर टू की बात करें तो मैं पेपर टू पॉलिटिकल साइंस पढ़ाती हूँ और ये सारे फीचर्स हैं जो कि आपको इस कोर्स के अंतर्गत मिलने वाले हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम that और भी छोटी मोटी चीज़ें हैं जो मुझे लगा कि मेंशन करना इतना ज़्यादा मैंडेटरी नहीं है, लेकिन सारे फीचर्स आपको सारा सब कुछ इन्हीं कोर्सेज के माध्यम से मुहैया करवाया जाएगा। ध्यान रखिए टेस्ट सीरीज और मॉक टेस्ट जो है वो तो इंक्लूडेड है ही इस पूरे के पूरे बैच के साथ, मतलब 69 70 टेस्ट सीरीज और मॉक टेस्ट है पेपर वन प्लस पेपर टू की, आराम से प्रैक्टिस करिए। लेकिन इसके अलावा मैं भी आपको पर्सनली लगभग 1000 के M C Qs and P Y Qs जो है वो अवेलेबल करवाती हूँ इन बैचेस के अंदर, ताकि आप क्या कर सके, अपनी प्रैक्टिस भी बराबर से कर सके। जो नॉलेज आप सीख रहे हैं, जो नॉलेज आप गेन कर रहे हैं, उस नॉलेज को सटीक तरीके से अप्लाई करना भी क्या है, हमारा एक ऑब्जेक्टिव है और वो भी आपको इन्हीं कोर्सेज के अंतर्गत सिखाया जाता है। इसके अलावा पीडीएफ्स तो आपको मिलेंगी ही, डाउट सेशन है, फैकल्टी गाइडेंस है, कंप्लीट अपडेटेड सिलेबस रहेगा और इसके साथ ही साथ लाइव क्लासेस इंग्लिश लैंग्वेज में, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में होंगी। लेकिन एक हाईलाइट है इस कोर्स का which is hand written notes. मैंने अपनी प्रीवियस बैचेस में भी स्टूडेंट्स को हैंड रिटन नोट्स दिए हैं और इस बैच में भी आपको मेरे द्वारा colour coded hand written notes कई सारी जगह पे देखने के लिए मिलेगा। जहाँ जहाँ पे आवश्यक होगा वहाँ वहाँ पे आपको मेरे द्वारा अलग अलग तरीके से, क्रिएटिव तरीके से हैंड रिटन नोट्स मिलने वाला है। तो आपको बार बार और नोट्स बनाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, उसकी जिम्मेदारी भी कहीं ना कहीं मेरी ही है। मैं ही आपको क्या है कई सारे मौक़ों पर हैंड रिटन नोट्स भी इसी कोर्स के अंतर्गत प्रोवाइड करवाने वाली हूँ। ठीक है जी। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आप पेपर वन प्लस पेपर टू दोनों की तैयारी साथ में करना चाहते हैं, क्योंकि आज मैं आपको बोर्ड पर दिख रही हूँ which means double validity है, ठीक है, क्योंकि हमेशा ऐसा होता है कि जब मैं <laughs> आपको कोर्सेज के बारे में बताने आती हूँ तब ज़रूर डबल वैलिडिटी चल रहा होता है। तो आप क्या कर सकते हैं, पेपर वन प्लस पेपर टू के जो मेगा कोर्सेज हैं, मेगा पैक्स हैं, उसमें एनरोल कर सकते हैं। फ़ायदा क्या है? फ़ायदा पहली चीज़ तो कि सेम कॉस्ट पे आपको बारह महीने का कोर्स मिल जाएगा, पेपर वन प्लस पेपर टू मिल जाएगा। पेपर टू के जो फीचर्स हैं वो तो रहेंगे ही, प्लस आपको पेपर वन की भी दस की दस यूनिट की तैयारी की जिम्मेदारी हमारी टीम की होगी। मतलब बीस की बीस यूनिट, बीस का बीस यूनिट का जितना भी कंटेंट है, एमसीक्यू है, पीवाईक्यू है, जो कुछ भी है और जितना भी करंट अफेयर आता जाएगा, जो भी चेंजेस होता जाएगा, वो सब रिसेंटली जो भी चेंजेस हुए उसको अपडेटेड रख करके आपको पढ़ाने की जिम्मेदारी हमारी होगी। ठीक है जी। तो आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे कोर्सेज में कैसे एनरोल कर सकते हैं, आपको जाना है adda247 के ऑफिशियल ऐप पर। ठीक है जी। और जैसे ही आप adda247 के ऑफिशियल ऐप पर जाएंगे, मैं आपको यहाँ वेबसाइट से दिखा रही हूँ, लेकिन अगर आप ऐप से एनरोल करेंगे तो आपको अठहत्तर प्रतिशत का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप वेबसाइट से एनरोल करेंगे तो सतहत्तर प्रतिशत का ऑफ मिलेगा। कब मिलेगा वो ऑफ? जब आप कोड लगाओगे वाई सेवन नाइन टू। ठीक है। ऑल कोर्सेज वाले सेक्शन में चले जाओ जी, ठीक, एंड यहाँ पे सेलेक्ट कर लो यूजीसी, ugc net जून दो हज़ार चौबीस सेलेक्ट कर लेना एंड व्यू ऑल कर लेना। ठीक है। अगर आपको सेपरेट कोर्स लेना है, पेपर वन का बस ये रहा, पेपर टू का बस ये रहा, लेकिन इन कोर्सेज में खास बात यह है कि ये कोर्सेज केवल छः महीने के लिए रहेंगे। पैसे आपके सामने लिखे हुए हैं, बहुत अफोर्डेबल कॉस्ट पर आपको सब कुछ अवेलेबल करवाया जा रहा है। लेकिन अगर आप मेगा पैक में एनरोल करते हैं पॉलिटिकल साइंस के, तो आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है, मतलब छः महीने का कोर्स बारह महीने के लिए मिल रहा है और मेगा पैक में पेपर वन प्लस पेपर टू होते होता है। तो आपका जून और सेफो साइड के लिए अगर आप दिसंबर दो हज़ार चौबीस वाले अटेम्प्ट को भी टारगेट कर रहे हैं, या आपको लगता है कि आपके अदर एग्जाम्स लगे हुए हैं, पीएचडी के एग्जाम्स हैं, रेट के एग्जाम्स हैं, सेट के एग्जाम्स हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम हैं, पीएच सॉरी पीजीटी के एग्जाम्स हैं, उन सभी के लिए भी यही कोर्स में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। तो एक साल के लिए आपको पूरा क्या हो जाएगा, निश्चिंत हो जाना है। इसलिए किस पे मेरी समझ से तो मैं ही मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप पॉलिटिकल साइंस का मेगा पैक ले लें, बाकी आपकी मर्जी है। क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए 7150 की कॉस्ट पे आपको 12 महीने के लिए कोर्स मिल रहा है, पेपर वन प्लस पेपर टू का, ठीक है। तो 12 महीने के लिए आपको ये कोर्स मिल रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ पे क्या कोड लगाओगे वाई सेवन नाइन टू, क्या कोड लगाओगे वाई सेवन नाइन टू, और जैसे ही इस कोड को कर दोगे अप्लाई तो देखो सिक्स फाइव सेवन एट की कॉस्ट पर आपको ये पूरा का पूरा कोर्स कितने में मिल रहा है, सिक्स फाइव सेवन एट पर मिल रहा है। मतलब पेपर वन प्लस पेपर टू आपको ट्वेल्व मंथ्स के लिए मिल रहा है, ठीक है जी। विच मीन्स कि अगर आप आधा आधा कर लो तो छः महीने का दोनों पेपर का कोर्स कितने का पड़ा, सवा तीन हज़ार के ही लगभग पड़ा। और उसको भी आधा आधा कर लो, पेपर वन और पेपर टू में अगर आप डिवाइड कर लोगे तो आप देख लीजिए कि शायद जो बाकी खर्चे हैं इधर उधर हम खर्च कर देते हैं ना, उनको भी अगर इकट्ठा कर लेंगे तो साल भर का इससे ज़्यादा ही बनता होगा। फिर ये तो हमारे करियर बिल्डिंग के लिए, पढ़ाई के लिए, ज़िंदगी के लिए, ठीक है। तो कोड लगा लीजिएगा वाई सेवन नाइन टू। जब आप कोड लगाएंगे वाई सेवन नाइन टू तब ये कोर्स आपको सिक्स फाइव सेवन एट का मिलेगा, वरना जो कॉस्ट है वो ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। बहुत लिमिटेड टाइम के लिए डबल वैलिडिटी ऑफर है। आज रात आई थिंक ग्यारह बजे तक के लिए ही, ग्यारह जी आज रात ग्यारह बजे तक के लिए ये डबल वैलिडिटी ऑफर है। तो इसे क्या करें, इसमें तुरंत एनरोल कर लें और छब्बीस तारीख से हमारी क्लासेस जो हैं वो बेहतरीन और शानदार तरीके से स्टार्ट हो जाएंगी। All the very very best to all of you. जितने भी बच्चे जून वाला अटेम्प्ट दे रहे हो, जितने भी बच्चे अब अपने रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, मुलाकात होगी आपसे ऐसे ही एक और इंसाइटफुल सेशन में। अभी के लिए दीजिए इजाज़त। अगर आपको इस सेशन बेहतरीन लगा है तो इस सेशन को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे साथ जुड़ना मत भूलें इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। Thank you so much everybody, God bless you all.